नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई टीजीटी कमीशन आर्ट्स की, और इसमें जो हिंदी का पोर्शन था वो हम सबसे पहले देख रहे हैं और इसके तुरंत बाद हम जो दूसरे सेक्शन है उनको लेकर भी आपके बीच में आएंगे। उनके सॉल्व जो पेपर है वो हम आपको पूरा का पूरा आज इस पेपर को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम हिंदी वाला सेक्शन देख रहे हैं इस पार्ट में। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न संख्या एक सौ इक्यावन से। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न है कि तत्सम शब्द छांटिए। तो देखिए इन शब्दों में से जो तत्सम शब्द थे वो थे सूर्य, ठीक है। सूर्य का जो तद्भव रूप है वो है सूरज, ठीक है। तो विकल्प नंबर एक सौ इक्यावन का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए पीठ दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ है। तो पीठ दिखाना मुहावरे का अर्थ जो है देखिए वो होता है युद्ध से भागना। एक सौ बावन का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए। फिर है एक सौ तिरपन, आ स्वर कैसा है। तो आ जो स्वर है देखिए विवृत स्वर, तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ चौवनवा, शब्द शक्ति कितने प्रकार की होती है। तो यह है आपका विकल्प नंबर बी, तीन प्रकार की होती है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, ठीक है। आंख न दीदा काढ़ी कसीदा लोकोक्ति का अर्थ क्या है। तो देखिए इस लोकोक्ति का जो सही अर्थ है वो है आपका विकल्प नंबर सी, डींग मारना। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ छप्पन, निहार का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो देखिए निहार का जो शाब्दिक अर्थ है वो है आपका ओस, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए तटस्थ का विलोम शब्द कौन सा है। तो देखिए तटस्थ का मतलब होता है जो निष्पक्ष हो, लेकिन यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विलोम पूछा गया है तो वह होगा पक्षपाती, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला देखिए मोर का पर्यायवाची क्या है। तो मोर का जो पर्यायवाची है देखिए वो है विकल्प नंबर बी कलापी। नेक्स्ट है तिर्यक चिन्ह कौन सा है। तो इसमें विकल्प नंबर सी है तिर्यक चिन्ह आपका, ठीक है, जिसको हम स्लैश भी कहते हैं, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए जिसने ऋण चुका दिया हो उसे क्या कहा जाता है। तो उसे कहते हैं उऋण, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 161 है देखिए आजन्म में कौन सा समास है। तो देखिए आ, अनु इत्यादि शब्द जहां पर आते हैं तो सबसे पहले जैसे यथा, प्रति इत्यादि जिन शब्दों के आरंभ में लगते हैं उनमें कौन सा समास होता है, अव्ययीभाव समास होता है, या फिर अव्ययीभाव समास उनको भी कहा जाता है जिनका प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है। तो एक सौ इकसठ का जो सही उत्तर होगा देखिए वो, वो होगा विकल्प नंबर डी, अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट है मिठास में प्रत्यय है, तो इसमें है आस प्रत्यय, विकल्प नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए अध्यक्ष में उपसर्ग है, तो अध्यक्ष शब्द दो शब्दों के योग से बनता है, देखिए अधि जमा अक्ष, तो, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी अधि। नेक्स्ट देखिए पावक का संधि विच्छेद क्या है। तो देखिए पावक का जो सही संधि विच्छेद है वो है पौ जमा अक, विकल्प नंबर बी, ठीक है। औ के बाद अगर अ हो तो उसका क्या हो जाता है, आव हो जाता है, ठीक है, पावक, ठीक है। तो विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए मनु जमा अंतर की संधि होती है, तो मनु जमा अंतर का मतलब होता है मनवंतर, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि उ के बाद अगर सामने अ हो तो उसका क्या बन जाता है, वह बन जाता है, ठीक है, मनवंतर।
नेक्स्ट है देखिए शुद्ध शब्द कौन सा है? तो शुद्ध जो इनमें से शब्द है देखिए वो है विकल्प नंबर सी उज्जवल, क्योंकि दोनों ज जो होते हैं उज्जवल में क्या होते हैं, आधे होते हैं, तो इसका सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए अशुद्ध शब्द छांटिए, तो इनमें से अशुद्ध जो शब्द है देखिए वो है बुद्धिमती। बुद्धिमती में त में जो बड़ी ई की मात्रा लगती है, यहाँ पर छोटी ई मात्रा लगाई गई है, तो इसलिए बुद्धिमती इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना चाहिए था। नेक्स्ट है देखिए य का उच्चारण स्थान क्या है? तो नौ य का जो उच्चारण स्थान है देखिए वो है आपका तालव्य, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए श व्यंजन कैसा व्यंजन है? तो श जो व्यंजन है देखिए ये आपका अघोष महाप्राण, तो यहाँ पर अघोष कहीं नहीं है तो महाप्राण इसका सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट है देखिए तरंग का विशेषण क्या है? तो ये है तरंगित। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे हिंदी के एक सौ इक्यावन से लेकर के एक सौ सत्तर तक के प्रश्न, और इसके तुरंत बाद हम जो दूसरे सेक्शन है उनको लेकर आपके बीच में जल्दी हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। शुक्रिया, जय हिंद।